दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel IOCE में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज की अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे कि मोबाइल के अंदर Gmail की आईडी को लॉगिन कैसे किया जाता है और Gmail की ही नहीं, Google की जितनी भी सर्विसेज हैं उनके लिए एक बार में लॉगिन कैसे करें। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिरी तक ध्यान से देखते रहें। तो चलिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल की स्क्रीन को ऑन कर लेते हैं। इस समय हमारे मोबाइल की जो स्क्रीन है वह आपकी वीडियो में दिखाई दे रही है। दोस्तों, यदि आप अपने मोबाइल की स्क्रीन को ऊपर से नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है कुछ इस प्रकार से दिखाई देने लगती है, जैसा कि आप इस समय वीडियो में देख रहे हैं। अब यह जो एक नई पट्टी आपके सामने खुलकर आई है, यदि आप इसमें नीचे की ओर राइट साइड यदि ध्यान देंगे, जहाँ की एक सर्कल ब्लिंक कर रहा है, इस तरह से आपको एक गियर का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों, है क्या कि हमारी जो यह मोबाइल है यह मोटोरोला का सेट है, इसमें यह जो गियर बना हुआ है यह कुछ ऐसा आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन यदि आपकी मोबाइल कोई दूसरी है तो हो सकता है यह जो गियर का ऑप्शन है यह कहीं और बना हुआ हो, ऊपर में बना हो, ऊपर की लेफ्ट साइड या राइट साइड में दिखाई दे, तो इस तरह का गियर का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन का उपयोग करके हम मोबाइल के सेटिंग ऑप्शन में जा सकते हैं। लेकिन यदि आपको यहाँ से सेटिंग खोजने में दिक्कत हो रही है तो जहाँ आपकी मोबाइल में सारे एप्लीकेशन दिखाई देते हैं, आप उस ऑप्शन पर चले जाएं तो जैसा कि इस समय आपकी स्क्रीन दिखाई दे रही है, एक गियर बना हुआ आपको दिखाई देगा। इस गियर के नीचे सेटिंग लिखा होगा, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप अपने मोबाइल के सेटिंग ऑप्शन में इंटर कर जाएंगे। अब आप अपनी मोबाइल को ऊपर से नीचे की ओर स्क्रॉल करते हुए अकाउंट्स के ऑप्शन को सर्च करना है। जैसा कि इस समय आपको स्क्रीन पर ब्लिंक करते हुए एरिया में अकाउंट्स दिखाई दे रहा है। तो अब हम करते क्या है कि इस अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी जो मोबाइल की स्क्रीन है कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब इसमें है क्या कि ऐड अकाउंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम ऐड अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। ऐड अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल में जितनी भी ऐसे एप्लीकेशन इंस्टॉल हैं जिसके लिए अकाउंट्स बनाए जाते हैं, वह सारे के सारे एप्लीकेशंस यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो हमको यहाँ पर गूगल ऑप्शन को सर्च करना है। जैसा कि इस समय ब्लिंक करता हुआ एरिया में गूगल दिखाई दे रहा है, हम इस गूगल के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों, जैसे ही आप गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कुछ सर्कल जैसा घूमता हुआ दिखाई देगा और थोड़ी ही देर में sign in करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर है क्या कि आपने जो मेल आईडी बनाई हुई है उस मेल आईडी को आपको लिखना है। तो हम यहाँ पर मेल आईडी लिख देते हैं और फिर नीचे की ओर नेक्स्ट बटन बना हुआ आपको दिखाई देगा। इस नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने इस तरह का बॉक्स ओपन हो जाएगा जिसके अंदर की आपको अपनी मेल आईडी का जो पासवर्ड है उसको आपको इंटर करना है। अब चलिए हम यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर कर देते हैं। हमने अपना पासवर्ड इंटर कर दिया है। अब नीचे जो नेक्स्ट बटन बनी हुई है हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यदि आप अपनी मोबाइल में पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो जो आपकी मोबाइल की स्क्रीन है वह कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी। अब दोस्तों है क्या कि जब हम यह मेल आईडी क्रिएट कर रहे थे उसी समय हमने मोबाइल नंबर इंटर कर दिया था। तो यहाँ पर हम स्किप ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब जैसे ही आप स्किप ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, एक टर्म एंड कंडीशन मतलब गूगल की जो टर्म एंड कंडीशन है उसको एग्री करने का ऑप्शन आएगा। आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। हम यहाँ पर I agree के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम I agree के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक मैसेज बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस मैसेज बॉक्स का मतलब यह है कि गूगल आपसे यह कह रहा है कि यदि आप चाहें तो Google Drive का उपयोग करते हुए आपके मोबाइल के जो इम्पोर्टेंट डाटा हैं आप उसको Google Drive के ऊपर बैकअप ले सकते हैं। यदि आप चाहें तो इसको ऑन कर सकते हैं और यदि आप चाहें तो इसको ऑफ कर सकते हैं। जो भी हो, ऑन ऑफ कर लेने के बाद नीचे आपको एक्सेप्ट बना हुआ दिखाई दे रहा है। इस एक्सेप्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यह जो आपकी ईमेल आईडी और पासवर्ड आपने इंटर किया हुआ है वह मेल आईडी आपके मोबाइल में लॉगिन हो जाएगी। वह मेल आईडी अब आपके google account के लिए रजिस्टर हो जाएगी। अब दोस्तों हम देखते हैं कि इस मेल आईडी के जरिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं अपने मोबाइल की होम स्क्रीन की ओर और, इस समय हम अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हम Gmail का जो एप्लीकेशन है हम उसको सर्च करते हैं। जैसा कि इस समय आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Gmail का एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, Gmail का जो एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगा। यानी अब आप अपने मोबाइल से इस मेल के जरिए आप किसी को मेल भेज सकते हैं, या फिर यदि किसी ने आपको मेल भेजा हुआ है तो यहाँ से आप उस मेल को देख भी सकते हैं। अब दोस्तों आइए देखते हैं कि यह जो मेल आईडी है इसका उपयोग और कहां-कहां किया जा सकता है। अब चलिए हम YouTube को ओपन करते हैं। तो हमने अब अपने मोबाइल के होम स्क्रीन से YouTube को सर्च किया, मतलब YouTube के एप्लीकेशन को सर्च किया और इस पर क्लिक कर दिए। जैसे ही आप YouTube के एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, यदि आप पहली बार, मतलब जब से आपने मेल आईडी बनाई है, यदि आप पहली बार YouTube के लिए लॉगिन कर रहे हैं तो इस तरह का मैसेज बॉक्स आपको दिखाई देगा। अब यहाँ YouTube क्या कह रहा है कि आप इसमें से जो भी आपके पसंदीदा एक्टर्स हों, सिंगर्स हों, आप उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप जिस भी चीज़ को चाहें, जिन जिन लोगों को चाहें आप सेलेक्ट कर लें और उसके बाद कंटिन्यू, देखिए नीचे continue, no thanks and continue दो ऑप्शन बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है। यदि आप इन पिक्चर्स को सेलेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो नो thanks पर क्लिक कर दें।
अदरवाइज जिन पिक्चर्स को आप सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर नो thanks के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए हमारी मोबाइल में YouTube का जो एप्लीकेशन है यानी जो YouTube है वह ओपन हो चुका है। अब यहाँ ऊपर यदि आप राइट साइड में ध्यान देंगे तो ए बना हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए हम ए ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही ए ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, देखिए जो मेल आईडी हमने रजिस्टर की हुई थी वह मेल आईडी यहाँ पर अपने आप आ गई। हमको अलग से रजिस्टर करने के लिए यानी हमको अलग से मेल आईडी और पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं पड़ी। आइए देखते हैं कि और किस किस एप्लीकेशन को यूज किया जा सकता है। तो दोस्तों अब हम अपने होम स्क्रीन पर चलते हैं और यहाँ पर मैप का यानी जो गूगल मैप है उसका एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करते ही यह देखिए जो गूगल मैप है आपकी मोबाइल में ओपन हो चुका है। लेकिन यहाँ यदि ऊपर राइट साइड में यदि आप ध्यान दीजिए तो यहाँ पर ए नहीं बना हुआ है, यानी जो मेल आईडी हमने रजिस्टर की हुई थी वो यहाँ पर रजिस्टर नहीं दिखाई दे रही है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यह जो सर्कल बना हुआ है जो ब्लिंक कर रहा है, हम वहां पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही यह ऑप्शन आपको दिखाई देने लगेगा, अरविंद कुमार ठाकुर, अरविंद बीमा वाले at the rate of Gmail dot com. आपको इसको एक बार सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करते ही अब जो मेल आईडी आपने बनाई थी वही मेल आईडी इस गूगल मैप के लिए भी रजिस्टर हो जाएगी। तो देखिए कितना बड़ा फायदा है, सिर्फ एक आईडी को रजिस्टर करते ही गूगल की जितनी भी सर्विसेज हैं उनका उपयोग कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि मोबाइल में गूगल की और कौन सी सर्विस को ले सकते हैं। तो चलिए हम फिर से चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। यहाँ पर देखिए फोटो दिखाई दे रहा है। अब चलिए हम गूगल फोटो पर क्लिक कर देते हैं। अब गूगल फोटो पर क्लिक करते ही इस तरह से आपकी मोबाइल में जितने भी फोटोज होंगे वह यह जो गूगल फोटो का एप्लीकेशन है उन सभी फोटोज को, वीडियोज को ऑटोमेटिकली सर्च करने लगेगा। यहाँ ऊपर देखिए, ऊपर राइट साइड में ए बना हुआ दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हम इस ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ सेटिंग का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब इसमें जो सेटिंग है, आने वाले समय में यदि आपको जरूरत समझ में आएगी आप हमें बताइएगा, हम इसके लिए भी वीडियोस बना देंगे। क्योंकि अब ये जो जानकारी है यदि हम इसको लेकर बैठेंगे तो वीडियो वैसे भी यह वीडियो लंबी हो रही है और ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर है क्या कि यदि आप चाहते हैं कि आपकी मोबाइल में जितनी फ़ोटोज़ हैं उसका ऑटो बैकअप होता रहे गूगल फ़ोटो की ओर, तो यहाँ पर यह जो बैकअप is of लिखा हुआ है आप इसको ऑन कर सकते हैं। अब दोस्तों है क्या कि जैसे हमने Google map, Gmail, YouTube, Google photo, इन सभी को मैंने सिर्फ एक आईडी के ज़रिए यूज किया है। इसी तरह से गूगल की जितनी भी सर्विसेज है उनका उपयोग आप बड़े आराम से सिर्फ एक मेल आईडी बनाकर और एक बार लॉगिन करके उन सभी चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं। जैसे में आप प्ले स्टोर को देख लीजिए, प्ले स्टोर भी जो है गूगल की एक सर्विस है। प्ले स्टोर पर भी जब आप जाएंगे तो ठीक इसी तरह से जैसे मैंने ये सारे एप्लीकेशन यूज किए हैं, ठीक उसी तरह से प्ले स्टोर पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि यह जो जानकारी है आपके लिए उपयोगी रही होगी और अब आप अपने मोबाइल में जीमेल की आईडी को आसानी से खुद ही रजिस्टर कर सकते हैं। तो यदि यह वीडियो आपको उपयोगी लगी है और साथ में अच्छी लगी है तो इस वीडियो के नीचे बनी हुई है लाइक की बटन, उसको कर दीजिए क्लिक। और हो सकता है कि आपके मन में कुछ क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो, तो यदि कुछ ऐसा है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप हमें अपने प्रश्न निसंकोच पूछ सकते हैं। और दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात, यदि आप इसी तरह की जानकारी से फ्यूचर में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे इस YouTube चैनल IOCE को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। उसका बेनिफिट यह होता है ना, यानी कि यदि आप बेल आइकन को क्लिक करते हैं तो उसका फायदा आपको यह हो जाएगा कि जब भी चैनल पर कोई वीडियो पोस्ट होगी तो उसका नोटिफिकेशन ऑटोमेटिकली आपको मिल जाएगा और आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे। दोस्तों, वीडियो लंबी हो गई है और आपने आखिरी तक हमारे इस वीडियो को देखा है, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। Thank you very much.